Hello friends, welcome to our channel. आज की वीडियो में हम जानेंगे बची हुई Roti से एकदम टेस्टी और हेल्दी पोहा कैसे बनाया जाता है। चलिए फ्रेंड्स, इसको बनाना हम स्टार्ट करते हैं। हमें एक से दो चम्मच तेल लेना है, क्योंकि हम हेल्दी बना रहे हैं तो हम कम ही तेल का यूज़ करेंगे। इसके बाद हमें इसमें थोड़ी सी राई डालनी है और राई में अच्छा सा तड़का आ जाए, फिर उसके बाद हम इसमें जीरा ऐड करेंगे। दोनों को हम बहुत ही अच्छी तरीके से एकदम तड़कने देंगे। इसके बाद हम इसमें कटी हुई चार से पाँच हरी मिर्च ऐड करेंगे और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से धीमी आंच पे भून लेंगे। जैसे ही हमारी हरी मिर्च हल्की से भुन जाएंगी, इसमें हम थोड़ा सा कड़ी पत्ता ऐड करेंगे और फिर इसको भी हम अच्छे से पका लेंगे। कड़ी पत्ते के बाद इसमें हम एक बड़ी कटी हुई प्याज ऐड करेंगे और उसको भी हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, इसे हमें गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से भून लेना है, क्योंकि तभी बहुत अच्छा एकदम टेस्ट आएगा। जैसे ही हमारी प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाएंगी तो इसमें हम मूंगफली ऐड करेंगे और इन सारी चीज़ों को भी हम अच्छे से भून लेंगे। फ्रेंड्स, मैंने ना यहाँ पे कच्ची मूंगफली यूज़ की है, आप यहाँ पे भुनी हुई मूंगफली भी यूज़ कर सकते हैं। मुझे कच्ची मूंगफली ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं कच्ची मूंगफली यूज़ कर रही हूँ। और फ्रेंड्स, हमें इसमें थोड़ी सी चीनी ऐड करना है। मुझे थोड़ा सा मीठा पसंद है, इसलिए मैंने हल्की सी चीनी ऐड की है। चाहे तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, हम सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से एकदम भून लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आ रहा है। फिर फ्रेंड्स, इसमें मैं आधी चम्मच इसमें नमक ऐड करूँगी। नमक अपने टेस्ट के अनुसार आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसमें आधी चम्मच हल्दी ऐड करेंगे। फिर इसके बाद अपन हेल्दी बना रहे हैं और ऑलरेडी मैंने यहाँ पे Green chilli यूज़ करी है, तो मैं यहाँ पे रेड मिर्ची नहीं डालूँगी। मैं सिर्फ इसमें turmeric का यूज़ करूँगी और बाकी ये सारे इंग्रेडिएंट्स। जैसे ही ये सारी चीज़ें अच्छे से कुक हो जाएंगी और मसाले अच्छे से मिल जाएंगे, हल्दी और नमक आपस में, तो इसमें हम एक या दो, मैंने यहाँ दो Roti ली है, उसका अच्छे से चूरमा कर लेना है और इसको अच्छी तरीके से ऐड कर लेना है अपनी कढ़ाई में। और ऐड करने के बाद हम सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि सबका टेस्ट एकदम बहुत ही अच्छा आए और सारे इंग्रेडिएंट्स आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएं और टेस्ट भी बहुत अच्छा आए। फ्रेंड्स, इसको हमें दो से तीन मिनट तक ही कुक करना है और दो मिनट के लिए आप चाहें तो इसको ढक के भी रख सकते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, कितना टेस्टी और यमी पोहा बनके एकदम रेडी हो चुका है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको सर्व कर लिया है। आप भी बनाइए और खाइए, अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करिए। अगर फ्रेंड्स आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। और हाँ, बेल आइकन को क्लिक करना भी मत भूलिएगा फ्रेंड्स। चलिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक आप ये रेसिपी ट्राई करिए बनाना।